जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GovtJobsExams में। तो फिर से हाजिर हूँ नए वीडियो के साथ और आज इस वीडियो में आपको KVS के रिजल्ट्स के रिगार्डिंग अपडेट देने वाला हूँ। देखिए, मुझे पता है आप कितना बेसब्री से रिजल्ट्स का इंतज़ार कर रहे हो, कितने उदास हो आप, कितना समय हो गया और अभी तक रिजल्ट्स नहीं आया है और आप यूट्यूब में रोज़ यही सर्च करते रहते हो कि रिजल्ट्स कब आएगा बोल के। देखिए, मैं आज आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ। रिजल्ट्स का रिजल्ट्स का, रोज़गार मेले का, ये सब का किसी को कुछ पता नहीं है। सब एक एस्टिमेशन डेट दिए दिए जा रहे हैं यूट्यूब में। आप यूट्यूब में जितनों का भी देखोगे वीडियो, सब एक एस्टिमेशन डेट बता रहे हैं कि ये इस तारीख को आ सकती है, इस तारीख को आएगी बोल के। आपको खुश करने के लिए यूट्यूबर बोलेंगे कि रिज़ल्ट आज आएगा, कल आएगा बोल के। आपको एक डेट बता देंगे कि इतने को आएगा, फिर आप उस डेट को एज्यूम कर लोगे, फिर आप खुश रहोगे इस चीज़ में। ऐसा करके धीरे धीरे आप फ्रस्ट्रेट हो जाओगे जब आपको बार बार एक अलग अलग डेट दिया जाएगा। मैं कोई बार बार वीडियो नहीं लाता, लेकिन जब कोई इंपॉर्टेंट अपडेट हो तो मैं आपके सामने लेके आता हूँ। जैसे जैसे कि पिछला बार मुझे पीजीटी का अपडेट देना था, वो मैसेज के रिगार्डिंग, तो मैं वीडियो लाया। किसी का कोर्ट केस के रिगार्डिंग बताना है तो वो सब लेके आया। आपको देखिएगा, पहले एक डेट बताया जाएगा, वो डेट ख़त्म होने से फिर दूसरा डेट आएगा, वो डेट ख़त्म होने से फिर एक एस्टिमेशन दूसरा डेट आएगा, ये सब चलता रहेगा। मैं बताऊं आपको कि अगर रिजल्ट्स का सबसे पहले पता चलेगा तो वो आप कैंडिडेट्स लोगों को ही पता चलेगा, आप कैंडिडेट्स लोगों को ही पता चलने वाला है सबसे पहले। अगर रोज़गार मेला होता है तो उससे दो दिन पहले तो आपको मैसेज आता है। जैसे लास्ट पीजीटी के केस में हुआ था कि रिजल्ट्स डिक्लेयर होने से भी पहले आपको मैसेज आना शुरू हो गया था। रोज़गार मेले के लिए आपको पहले ही मैसेज आता है, दो दिन पहले मैसेज आता है। तो दो दिन पहले मैसेज आएगा तो किसको आएगा? कैंडिडेट्स लोगों को ही आएगा, ना कि यूट्यूबर लोगों को आएगा। जो कैंडिडेट्स लोगों को आने से उसलिए सबसे पहले आप सभी लोगों को ही पता चलेगा। इधर जो भी डेट्स दिया जा रहा है यूट्यूब में सब एस्टिमेशन है, सब कुछ भी कुछ भी रियल नहीं है। ऐसा हो भी सकता है, नहीं हो भी सकता है। पहले बताया गया था कि अठारह नवंबर को रिजल्ट्स आने वाली है, बल्कि अठारह नवंबर को रिजल्ट्स आ जाएगा और आपका फोर्टीन से मैसेज आना शुरू हो जाएगा, ऐसे कहा गया था। ऐसा हुआ नहीं हुआ। जब आपका एटीन को नहीं आया, एक अलग एस्टिमेशन डेट बना दिया गया कि twenty, twenty six, twenty seven, twenty eight के टाइम में आपका रिजल्ट्स आ जाएगा बोल के। और देखिए, रोज़गार मेले का भी मैं आपको बताना चाहता हूँ, रोज़गार मेला के भी अभी तक कोई फिक्स्ड नहीं है कि ट्वेंटी एट को ही होगा बोल के। ऐसा कोई भी ऑफिशियल साइट में कहीं भी ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला है। अगर ऐसा होता तो आपको ऑफिशियल साइट में सबसे पहले दिखाई देता। और ऐसा बताया गया है कि ट्वेंटी एट को रोज़गार मेला होगा बोल के। अब ये बात का कितना सच्चाई, ये तो सिर्फ मोदी जी ही जानते हैं कि ट्वेंटी एट को रोज़गार मेला हुआ कि नहीं। हो गया तो सबसे बेस्ट, और अगर नहीं हुआ तो फिर आने वाले दूसरा मंथ में होगा। और इधर जो आपको डेट बताया जा रहा है ट्वेंटी एट, ये को किसी को पता नहीं है। अब देखिए बीच में क्या हुआ, एक अंडमान का शायद रोज़गार मेला का कुछ अपडेट आया था, तो यूट्यूब में ऐसा स्टार्ट हो गया कि देखिए रोज़गार मेला का नोटिस आ गया, ट्वेंटी एट से रोज़गार मेला है बोल के। कोई भी स्टेट का रोज़गार मेला आता है तो इनडायरेक्टली देखिए आप इस वक्त सबसे आप, आप लोग को सबसे ज़्यादा रिजल्ट्स की ज़रूरत है, तो आप लोग का ही ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। दिन में दस दस वीडियो, एक ही चैनल दिन में दस दस वीडियो बना देगा कि रिजल्ट्स के रिगार्डिंग ये, ये डेट को आएगी, ये डेट को आएगी बोल के।
सब एस्टिमेशन है। मैं आज आपको बताना चाहता हूँ, जो लोग धड़ाधड़ ये बोले जा रहे हैं कि आपका रिजल्ट्स इतना को आएगा उतना को आएगा बोल के, तो ये सब चीज़ से आप थोड़ा बच के रहिए। ये सब चीज़ से अपना माइंड को इतना डिस्ट्रैक्ट मत कीजिए। वैसे तो आपको बस रिजल्ट्स का ही इंतज़ार है, लेकिन फिर भी इधर मैं आपको एक मेन जो सच्चाई है वही है कि किसी को रिजल्ट्स का कुछ पता नहीं है, वो तो बस हेडक्वार्टर को ही पता है कि कब रिजल्ट्स आने वाला है। तो ये चीज़ को आपको और भरोसा दिना दिलाने के लिए बोलेंगे कि मैंने हेडक्वार्टर से बात किया है, मैंने यहाँ बात किया है, मैंने वहाँ बात किया है, तो ये सब सब फेक है। रिजल्ट्स 28 को आ भी सकते हैं, नहीं आ भी सकते हैं, इसमें कोई भी 100% श्योरिटी नहीं है। रिजल्ट्स आ जाए, हम भी उम्मीद करते हैं कि रिजल्ट्स आ जाए, सबसे बेस्ट वही रहेगा, क्योंकि पिछला आपका पीजीटी का रिजल्ट आया था, तो अभी बनते हैं, अभी कुछ नया वैकेंसी का भी रिजल्ट्स आने को बनते हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया ना अभी, तो रिजल्ट्स डिक्लेयर करना ही पड़ेगा। और पीआरटी के रिगार्डिंग बताता हूँ कि पीआरटी का हाल ही में इंटरव्यू हुआ था, तो इसका रिजल्ट्स आना इस महीने में थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि हाल ही में इंटरव्यू हुआ है, उसे पहले से टीजीटी वगैरह का रेडी है, बहुत टाइम हो गया रिजल्ट्स नहीं आया। तो इस इस महीने में आपको टीजीटी और पीआरटी म्यूज़िक और लाइब्रेरियन जो पो, जो पोस्ट वगैरह है वो सब का रिजल्ट्स दिखने को मिलेगा, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया उसलिए। और जो बताया जा रहा है सब एस्टिमेशन डेट है, सब एक अंदाजे से बताया जा रहा है, क्योंकि पिछला जो पिछला मंथ में जो आपका पीजीटी का रिजल्ट पीजीटी का रिजल्ट आया, उसलिए अभी ये महीना भी कुछ रिजल्ट्स आ जाए ऐसा बोल के। और रोज़गार मेला का देखिए, रोज़गार मेला का ऐसा है कि देखिए दो चीज़ें हैं, या तो गवर्नमेंट इस इस महीने को रोज़गार मेला आयोजन कर ले और आपका 50, जैसे पिछला महीना आपका 51,000 अपॉइंटमेंट लेटर बांटा गया था। गवर्नमेंट क्या कर सकती है, मार्च अप्रैल में आपका इलेक्शन है, तो देखिए गवर्नमेंट दो चीज़ कर सकती है, एक तो ये महीना वो अपॉइंटमेंट लेटर बांट सकती है फिर से 50,000 जितना का, या फिर वो ये महीना स्किप करके दूसरा महीना को कर सकती है। तब क्या है कि मान लीजिए एक लाख को उन्होंने दे दिया, इतना तो नहीं देंगे, फिफ्टी थाउजेंड से तो ज़्यादा ही को दे देंगे। तो ऐसा करके वो क्या करेंगे, एक टारगेट सेट करेंगे कि एक सबसे ज़्यादा हमने वैकेंसी दिया बोल के, सबसे ज़्यादा अपॉइंटमेंट लेटर बांटे बोल के। तो अगर ये लोग नवंबर को स्किप कर देंगे तो दिसंबर में ये ज़्यादा देने वाले हैं, फिर जनवरी को स्किप कर दिया तो ये फरवरी और मार्च के टाइम में और बम्पर देने वाले हैं। तो इलेक्शन से थोड़ा पहले ही ऐसा दिखाया जाएगा कि इतने सारे कैंडिडेट्स को अपॉइंटमेंट लेटर दिया गया है, एक पॉजिटिव मैसेज जाएगा सबके पास, और ये वोट वोट पाने के लिए एक आसान सा फैक्टर रहेगा। तो वही है, तो गवर्नमेंट के पास दो स्टेप है, आइदर वो नवंबर को रोज़गार मेला करके फिफ्टी सिक्सटी मतलब जितना थाउजेंड वैकेंसीज होता है वो डिक्लेयर करते हैं, सारा पोस्ट का होता है, बस KVS का नहीं। बाकी मैंने आपको कहा था सीआरपीएफ में भी किसी का रिजल्ट्स आया है, हर जगह से जब रिजल्ट्स आते हैं उसका वो करके, या फिर वो छोटा छोटा स्किप करके वो मेजर ही एक ही बार में जब ज़्यादा होगा तो वो करेंगी।
तो वही है, रोज़गार मेला का भी कोई अपडेट नहीं है अभी तक। 28 को सब मान रहे हैं कि 28 को है। 28 को हो, अगर रोज़गार मेला होता है तो बहुत बढ़िया, इससे रिजल्ट्स डिक्लेयर करने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। क्योंकि देखिए रिजल्ट्स तो ऑलरेडी रेडी है, पहले से बन के तैयार है रिजल्ट्स। एक रोज़गार रोज़गार मेला आता है तो एक अच्छा चांस बनेगा। और देखिए सबसे ज़्यादा किसको इंटरेस्ट है ये सब चीज़ में, आप बताइए। एक यूट्यूबर ये सब चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्टेड रहेगा या आप लोग? क्योंकि रिजल्ट्स तो आपका डिक्लेयर होने वाला है, तो आपका सुबह से लेके शाम तक तो दिमाग में यही रहेगा ना कि कब रिजल्ट्स आएगा, कब रिजल्ट्स आएगा बोल के। ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स रहेंगे जो हर वक्त वेबसाइट चेक करते रहेंगे, सुबह उठ के वेबसाइट चेक किया, रात को सोने से पहले वेबसाइट चेक किया, ऐसा तो बहुत कैंडिडेट करते हैं। और मैसेज आएगा, जो रोज़गार मेला का दो दिन पहले मैसेज आएगा तो भी यूट्यूबर लोग को तो मैसेज नहीं जाएगा ना, आप ही लोगों को मैसेज जाने वाला है। आप ही लोगों में से कोई शेयर करोगे, फिर यूट्यूबर वो सब डालेंगे और बताएंगे ये सब रिजल्ट्स डिक्लेयर हुआ बोल के। तो आप निश्चिंत रहो ये सब चीज़ के लिए, रिजल्ट्स आप लोगों का ही डिक्लेयर होने वाला है और आप लोगों का ही रिजल्ट्स डिक्लेयर होगा। आप इतना टेंशन मत लो ये सब चीज़ के लिए। और आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, अभी आप निश्चिंत रहिए। वैसे भी आपने बहुत इंतज़ार कर लिया, अब कुछ और टाइम का इंतज़ार करिए, क्योंकि आपका इलेक्शन से पहले तो अल्टीमेटली सारा अपॉइंटमेंट लेटर, सारा रिजल्ट्स डिक्लेयर करना ही है, क्योंकि KVS ही होता है जो KVS का ही जो है सारा एग्ज़ाम्स वगैरह सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। तो आप निश्चिंत रहिए ये सब चीज़ के लिए और ये सब चीज़ से थोड़ा बच के रहिए और ये सब चीज़ से थोड़ा दूर रहिए। डिमोटिवेट हो जाओगे आप, क्योंकि पहले आपको एक डेट बताया जाएगा, उस डेट में रिजल्ट नहीं आएगा, फिर आप थोड़ा सा माइंड, आपका माइंड डिसअपॉइंट हो जाएगा, फिर दूसरा डेट बताया जाएगा, उसमें भी रिजल्ट नहीं आएगा तो डिसअपॉइंट हो जाएगा। आप निश्चिंत रहो, रिजल्ट्स आ जाएंगे आपके, क्योंकि आपने मेहनत की है तो आप ही को फल मिलने वाला है। और लास्ट में मैं आपको वो मैसेज के बारे में बताना चाहता हूँ कि पिछली बार क्या हुआ था कि काफ़ी कैंडिडेट्स घबराए हुए थे, वो मैसेज क्यों नहीं आया बोल के। देखिए वो मैसेज ज़रूरी नहीं है, सबको नहीं आता है, टेक्निकल प्रॉब्लम के या फिर कुछ प्रॉब्लम के कारण सब एक ही बार में जब हज़ारों कैंडिडेट्स को मैसेज भेजा जाता है तो कोई ना कोई कहीं ना कहीं पे मैसेज अटक ही जाता है, मतलब कहीं ना कहीं किसी को मैसेज सेंड नहीं होता। तो उस चीज़ को लेके मत घबराइएगा, मैसेज नहीं आया मतलब ये नहीं कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर मैसेज आता है तो रोज़गार मेला होगा तो मैसेज आएगा, नहीं तो वो रोज़गार मेले का मैसेज क्यों आएगा आप सभी लोगों को, रोज़गार मेला ही नहीं होगा तो। तो देखिए अभी तक तो रोज़गार मेला का भी चीज़ डिसीजन फाइनल फाइनल नहीं है। एक हफ्ता ही, एक हफ्ता का टाइम है, एक हफ्ता में सब कुछ क्लियर हो जाएगा। एक हफ्ता के बाद आपका सारा ये सब टेंशन दूर हो जाएगा। एक हफ्ता में रिजल्ट आ गया तो वेल एंड गुड, बढ़िया है। और अगर एक हफ्ता में रिजल्ट नहीं आया तो फिर एक दूसरा एजम्पशन वाला डेट आ जाएगा, एक्सपेक्टेड डेट आ जाएगा, एक नई आपको डेट मिल जाएगी। 28 ख़त्म, फिर आपका दिसंबर में एक डेट दिया जाएगा, वही चलता रहेगा। तो आप ये सब चीज़ से टेंशन मत लीजिए, ये सब चीज़ को ज़्यादा सीरियसली मत लीजिए, आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, जल्दी डिक्लेयर होगा, क्योंकि लास्ट पीजीटी का हो गया था तो अभी धीरे धीरे करके एक एक करके सारा पोस्ट का हो ही जाएगा। और हालांकि पीआरटी का अभी हाल ही में इंटरव्यू हुआ है तो उसका थोड़ा टाइम लग सकता है, बाकी सबका रिजल्ट डिक्लेयर हो ही जाएगा।
देखिए एक और चीज़ है, अगर देखिए मान लीजिए नवंबर को रिजल्ट्स आते हैं तो ठीक है, नहीं तो मैं आप सब लोगों को मैंने पहले भी कहा था कि एक ट्विटर कैंपेन रखेंगे और जो जो कहते हैं कि ये ट्विटर कैंपेन से कुछ नहीं होने वाला, रेलवे में कुछ नहीं हुआ क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि पाँच मिलियन छः मिलियन ट्वीट करने के बाद भी कुछ नहीं हुआ। तो देखिए वो तो एक नया वैकेंसी के रिगार्डिंग ट्वीट था और जिसका एग्ज़ाम भी नहीं हुआ था उसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के लिए ट्वीट था। इसका तो ऑलरेडी आधा रिजल्ट तो के वी के वी एस के आधे पोस्ट के तो रिजल्ट डिक्लेयर हो चुके हैं, अब आधे बचे हुए हैं, मतलब आधे से ज़्यादा पोस्ट के तो डिक्लेयर हो चुके हैं, कुछ कुछ पोस्ट के बचे हुए हैं, तो वो अलग फैक्टर है और ये अलग फैक्टर है। हम फिर भी ट्राई तो कर ही सकते हैं और अगर उससे भी कुछ नहीं होता तो एक छोटा सा फिजिकल प्रोटेस्ट भी कर लेंगे दिल्ली हेडक्वार्टर में जाके। तो बस इतना ही था बताने के लिए। तो वीडियो देखने के लिए thank you. अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों को पसंद आती है तो कृपया इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।